हम बात कर रहे हैं Zomato के। अगर लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो हमको इसमें एक परसेंट के ऊपर की गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने के लिए मिल रही है। इससे पहले वीडियो में हमने डिस्कस किया था एक सौ चौबीस के लेवल को टारगेट के तौर पर हमने डिस्कस किया था और उसको ब्रेकआउट कर जाता है तो वन थर्टी तक के हमको टारगेट देखने के लिए मिल सकता है, ऐसा डिस्कशन हुआ था। और हमने देखे कि एक सौ चौबीस के लेवल से स्टॉक ने रिजेक्शन लिया है, लेकिन यहाँ हमको अभी डरना नहीं है, यह हमारे लिए एक मौका हो सकता है क्योंकि एक अपॉर्चुनिटी हो सकती है। यहाँ हमको बड़ी हमको यहाँ और बड़े टारगेट देखने के लिए मिल सकते हैं क्योंकि हम देख सकते हैं एक बड़ा जंप आया, वहाँ से स्टॉक ने रिजेक्शन लिया है। रिजेक्शन के बाद एक सौ बारह की लेवल से स्टॉक ने बाउंस बैक किया, अगेन एक जंप आया है, यहाँ से selling pressure again jump jump के साथ यह हाई ब्रेकआउट और अगेन एक सौ चौबीस की लेवल से रिजेक्शन लिया है तो स्टॉक एक सौ बीस का जो इसका सपोर्ट जोन है उसी पर सपोर्ट लेता हुआ नज़र आ रहा है। एक सौ बीस लेवल के लेवल को रिटेस्ट करके स्टॉक बाउंस बैक हो सकता है और इस बाउंस बैक के साथ स्टॉक एक सौ चौबीस के लेवल को ब्रेकआउट कर सकता है।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
एक सौ बीस का लेवल है, ये इसका तगड़े सपोर्ट का काम करने वाला है। एक सौ बीस का लेवल यहीं से हमको बाउंस बैक होते हुए नज़र आ सकता है। और बात करें तगड़े सपोर्ट का लेवल तो ये जो इसका लो है एक सौ बारह का एक तगड़े सपोर्ट का काम करने वाला है। यहाँ से हमको ऊपर की ओर ब्रेकआउट होने के पूरे पूरे चांस नज़र आ रहे हैं। बात करें टारगेट की तो इमीडिएट टारगेट रहेगा एक सौ चौबीस का लेवल। अगर इसको ब्रेकआउट कर गया तो फिर हमको एक सौ तीस से लेके एक सौ चालीस तक के भी टारगेट Zomato में देखने के लिए मिल सकते हैं, ईजीली देखने के लिए मिल सकते हैं।